नमस्कार दोस्तों, मैं अपने चैनल Rightknowledge में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। Indian institute of technology Naya Raipur Chhattisgarh से वैकेंसी आई हुई है। हम इसके बारे में आइए बात करते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें देखते हैं। एप्लीकेशन 1 जून 2020 से 30 जून 2020 तक आप लोग भर, भर सकते हैं इसमें फॉर्म। और institute of information technology Naya Raipur में असिस्टेंट प्रोफेसर की ग्रेड वन की एक वैकेंसी है और असिस्टेंट प्रोफेसर की ग्रेड टू की हमारे काम की एक वैकेंसी है। असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड वन की one vacancy, assistant professor grade two की वन वैकेंसी है। ठीक है, आई एज लिमिट की बात कर लेते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसरशिप की ग्रेड वन की और टू की दोनों की एलिजिबिलिटी सेम है, thirty one, thirty seven year, thirty seven year. Okay, अब एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। एलिजिबिलिटी जो है ग्रेड असिस्टेंट ग्रेड वन की एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। PhD with first class or equivalent in preceding degree in prepared discipline with consistency very good phase two of three academic record and evidence of ability to pursue immediate and high quality teaching and research. काफ़ी हाई क्वालिटी क्या मांगा जाता है क्योंकि ट्रिपल आई टी Naya Raipur काफ़ी अपने आप में फेमस इंस्टीट्यूट है, रिसर्च की फील्ड में काफ़ी नॉलेज नाम है, काफ़ी नामचीन इंस्टीट्यूट है। तो आप लोग यहाँ पर देखिए मिनिमम थ्री ईयर का टीचिंग एक्सपीरियंस मांगा है। ओके, ये था असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड वन के लिए एलिजिबिलिटी योग्यता। अब बात करते हैं ग्रेड टू की। ग्रेड टू की बात करेंगे तो यहाँ पर PhD with first class or equivalent होना चाहिए। इट मीन आप दोनों ही वैकेंसी में देखेंगे तो यहाँ पर वही लोग एलिजिबल हैं जिन्होंने पीएचडी कर लिया है। ठीक है, तो आप लोग जो भी पीएचडी हैं ये वैकेंसी सिर्फ उनके लिए है। टू वैकेंसी है असिस्टेंट प्रोफेसरशिप की। ओके, सैलरी देखिए क्या है, सैलरी काफ़ी अच्छी है। असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रेड वन की एकेडमिक लेवल ट्वेल्व में है सैलरी होगी, तो काफ़ी अच्छी सैलरी one lakh one thousand five hundred around है। और इसके बाद असिस्टेंट प्रोफेसरशिप ग्रेड टू की है जो कि पे ग्रेड है seventy five thousand three hundred, काफ़ी अच्छी सैलरी है। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। जो स्टूडेंट्स पीएचडी कर चुके हैं, जो मित्रगण पीएचडी कर चुके हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, वह institute of information technology Naya Raipur Chhattisgarh में एप्लीकेशन 30 जून के पहले अवश्य भरें। ट्रिपल आई टी Naya Raipur के वेबसाइट पर जाइए और एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करिए। फीस के बारे में यहाँ पर डिटेल्स नहीं दिया गया था, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाया।
जो जानकारी मुझे मिली साइट से, वेबसाइट से, वहाँ से मैंने आप लोगों को सर साथ इन्फॉर्मेशन साझा कर दिया। आप लोगों को अन्य डिटेल के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरिए, वहाँ से आपको डिटेल्स कंप्लीट मिल जाएगी। तीस जून के पहले ये फॉर्म ज़रूर भरें, ठीक है। Thank you so much, have a nice day.